नमस्कार दोस्तों प्रदीप निता की चन में आप सभी का स्वागत है आज मैं बनाने जारे हूँ मोटी वाली हरी मिर्च की सब्जी यह बहुती लाजवाब बनती है और यह आप एक बार बार बनाएंगे इतना ज्यादा टेस्टी बनती है यह भरवा मिर्ची आप इसके बनाने के लिए यहाँ पर ली है मैंने मोटी वाली मिर्च ली है डाइसोग्राम इसको मैंने अच्छे से धो लिया है इसके बाद हमें इससे चाकू से इस तरह बीच से कट कर लेंगे इस तरह कट कर लेना है चाकू से इसके अंदर जो बीच होते है उसको आप निकाल भी सक और यहाँ पर देखिए सारे मिर्च काटकर हो गई है अभी हम इसे साइड में रख देते हैं यहाँ पर रखी है मैंने गयास पर कड़ाई रखी है अभी डालेंगे इसमें एक चमच तेल डालेंगे और यहाँ पर देखिए अभी हम डालेंगे इसमें तीन चमज बेसन डालेंगे बेसन को हमें मीडियम फ्लेम पर सेखना है और इसे बीच बीच में चलाते रहना है ताकि जो हमारा बेसन है वो जले नहीं और बेसन को 2-3 मिनिट लोटो मीडियम फ्लेम पर पकाना है यहाँ पर देखें बेसन अच्छे से पक चुका है कैसे बेसन का कलर चेंज हो गया है अभी हम इसे एक बावल में निकाल लेते हैं यहाँ पर बेसन को इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेना है अभी हम इसमें कुछ सुखे मसाले एड करेंगे अभी हम डाल देंगे इसमें एक च चमच गरम मसाला और इसमें डाल देंगे एक चमच धनिया पाउडर और अभी हम डालेंगे इसमें हल्दी डाल देंगे थोड़ी सी और डालना है नमक स्वादा नुसार अभी हम डालेंगे इसमें हिंग से बहुती बढ़िया स्वाद लगता है आधा चमच हिंग डाल दिया ह है और यहां पर लिया है मैंने तीन से चार लसण की तक रैंध क हो ङबी सांक है उसे वह झाल दिया हैभी हम यहां डाल देंगे इसमें हरा धनिया थोड़ा सा और यहां पर लिया ह मैंने एख नीमबू का रस यसे भी डाल देंगे elfली के दने का पाउडर बनाया था दरदरा पीछ लिया था दाने को इसे भी डाल दिया है एक चमच डाला है यह और इन सबी को अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पर देखिए यह मिष्टरन थोड़ा ड्राइ हुआ है तो अभी हम इसमें डालेंगे 2-3 चमच पानी डालेंगे और इसे अच्छे से mix करके अभी हम इसे भर लेंगे मिर्ची के अंदर ये सब्जी बहुती लाजवाब बनती है आप इस बेशन मिर्ची की सब्जी को जरूर ट्राएगी जे इसी तरह देखिए मिर्ची में बेशन जो है दबा दबा कर भर लेना है ये सब्जी बहुती टेस्टी बनेंगे आपकी सारे मिर्ची में हमें इसी तरह बेशन भर लेना है यहाँ पर देखिए मैंने सारे मिर्ची में बेशन भर लिया है अभी हम रखेंगे गास पर कड़ाई इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल डालना है और तेल को अच्छा गरम करना है और यहापर देखे तेल अच्छे से गरम हो चुका है अभी हमने डाले इसमें एक चमच जीरा जीरा देखो कैसे चटक रहा है अभी हम डाल देंगे इसमें यह मिर्ची मिर्ची को ऐसे इस तरह एक एक करके डालना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है यह जो मिर्चे आपको अभी ज्यादा दिख रही वो जैसे जैसे पकेगी वैसे वैसे सौप्ट होगी अभी हम इसमें डाल देंगे जो मसाला बचाता हमारा बेसन वाला उसे डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है दो से तीन मिनिट यहाँ पर देखें दो से तीन मिनिट हो चुके हैं अभी हमने डाला है इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालके इसको पकाया है 6-7 मिनिट और यहाँ पर देखें हमारी बेसन वाल कि ये सबजी कैसी लगी जरूर बताईए बाइबाय दोस्तों हमारे वीडियो का लाइक कीजिए शेयर गेजर हमारे चानल सो सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स रेसिपी के साथ